नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक खास टॉपिक के बारे में कि सूर्य देवता को जल अर्पित करने की सही विधि और नियम क्या हैं, ताकि आप अपने जीवन में धन, वैभव और तरक्की प्राप्त कर सकें। पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, सूर्य देवता को जल अर्पित करने से जीवन में बहुत से फायदे होते हैं। सूर्य को सभी ग्रहों का राजा माना जाता है। सूर्य से पूरे ब्रह्मांड में रोशनी एवं प्रकाश फैलता है। सूर्य को आत्मा का कारक माना गया है, इसलिए सूर्य भगवान को जल देने से आत्मा की शुद्धि होती है, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता है। सूर्य से हमें विटामिन डी प्राप्त होता है, इससे हमारे नेत्रों की रोशनी बढ़ती है और त्वचा में चमक आती है। Surya Ko Jal Dene से बीमारियां दूर रहती हैं और आरोग्य का वास होता है। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में सूर्य उच्च का होता है तो वह व्यक्ति बहुत ही गुणवान और तेजस्वी होता है। उसे समाज में बहुत मान सम्मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है। इसलिए हर व्यक्ति को सूर्य ग्रह को मजबूत करना चाहिए। दोस्तों, सूर्य को मजबूत करने का सबसे आसान तरीका है सूर्य देवता को जल अर्पित करना। और जिन व्यक्ति की कुंडली में सूर्य नीच का हो उन्हें तो अवश्य ही सूर्य को जल अर्पित करना चाहिए। दोस्तों, शनिदेव सूर्य के पुत्र हैं, इसलिए जिन जातक की कुंडली में शनि नीच का है या महादशा चल रही है या किसी भी प्रकार का शनि दोष हो, उन जातक को तो सूर्य को जल अवश्य ही अर्पित करना चाहिए, क्योंकि सूर्य को मजबूत करने से शनिदेव को शांत किया जा सकता है। सूर्य देवता को जल अर्पित करके जीवन में तरक्की और सफलता प्राप्त होती है, कर्ज से मुक्ति मिलती है, सरकारी नौकरी या नौकरी में प्रमोशन मिलता है। या आप धनवान या रूपवान बनना चाहते हैं तो सूर्य को जल अवश्य ही अर्पित करें। अधिकांश लोग सूर्य को जल देते हैं जो प्रतिदिन नियमित पूजा पाठ करते हैं, किंतु सूर्य को जल अर्पित करने का सही विधि और नियम जानना बेहद जरूरी होता है। इससे सूर्य देवता हमें अधिक फल प्रदान करते हैं। दोस्तों, सूर्य देवता को जल देने का सही नियम यह है, सूर्य देवता को जल अर्पित करने का सबसे उत्तम समय तब होता है जब सूर्य भगवान उदय हुए हों। तब से लेकर दो घंटे बाद का समय सबसे उत्तम होता है। इस समय के बीच सूर्य देवता को जल देना बेहद लाभकारी होता है। और सूर्य देवता को जल देते समय व्यक्ति को एकदम शुद्ध होकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। और सूर्य देवता को जल देने के लिए हमेशा तांबे के लोटे का इस्तेमाल करना चाहिए। लोटे में सदैव स्वच्छ एवं शुद्ध जल भरकर पूर्व दिशा की ओर मुख करके सूर्य देवता को जल अर्पित करना चाहिए।
जल अर्पित करते समय दिशा का अवश्य ध्यान रखिए। आपका मुख हमेशा पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। दोस्तों, जो जल आप सूर्य देवता को अर्पित करें, ध्यान रखें उसकी छींटें आपके पैरों में नहीं पड़नी चाहिए, ना ही आने जाने के रास्ते में जल अर्पित करना चाहिए ताकि किसी व्यक्ति का पैर उस जल में ना पड़े। ध्यान रखें कि जल जमीन पर ना गिरे। इसके लिए आप कोई पात्र रख सकते हैं, उसमें जल अर्पित करके फिर वह जल किसी पौधे में डाल दें या फिर कोई गमला रख लें और उसी गमले के पौधे पर जल अर्पित करें। सूर्य को जल देते समय सूर्य को देखते हुए या उस जल की धार को देखते हुए, ताकि सूर्य की किरणें जल की धारा से होते हुए आपके शरीर पर पड़ें। इससे आपको शक्ति एवं निरोगी काया मिलती है। दोस्तों, सूर्य को जल देते समय एक लाल पुष्प अवश्य लें। कभी भी खाली जल सूर्य को अर्पित ना करें। जल में लाल पुष्प या लाल चंदन व रोली का इस्तेमाल करना बहुत ही शुभ माना जाता है। साथ ही सूर्य देव के मंत्रों का उच्चारण भी अवश्य करना चाहिए। ओम सूर्याय नमः या ओम घृणी सूर्याय नमः या ओम आदित्याय नमः, इनमें से जो भी मंत्र आपको याद रहे वह मंत्र बोलते हुए सूर्य को जल अर्पित करना चाहिए। इसके पश्चात तीन बार परिक्रमा करनी चाहिए। फिर जो जल अर्पित किया है उससे कुछ बूंदें लेकर अपने सीधे हाथ की उंगली से मस्तक पर तिलक करना चाहिए। फिर अपनी दोनों आंखों पर यह जल लगाना चाहिए। इससे आपको सूर्य की शक्ति प्राप्त होगी। इससे आपका सूर्य ग्रह मजबूत बनता है। जिन लोगों के अपने पिता या पुत्र से नहीं बनती है, यानी जिन पिता पुत्र का संबंध अच्छा ना हो, उन व्यक्ति को सूर्य को अवश्य ही मजबूत करना चाहिए। यदि आप अच्छे राजनेता बनना चाहते हैं, उच्च पद प्राप्त करना चाहते हैं, या आप सरकारी नौकरी की इच्छा रखते हैं, या आपकी नौकरी में प्रमोशन व व्यापार में तरक्की चाहते हैं, तो सूर्य को जल अवश्य ही अर्पित करना चाहिए, क्योंकि सूर्य के मजबूत होने पर आपको धनवान एवं तेजस्वी बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।